दोस्तों, आज से हम शुरू करने जा रहे हैं computer samanya gyan quiz की पूरी सीरीज। ये जो वीडियो है ये आपको डेली सुबह आठ बजे मिलेंगे। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। अब इस क्विज के बारे में आपको कुछ बता देता हूं। यहाँ पर मैं आपसे दस प्रश्न पूछूंगा जो कि आपके सामने लाइव आएंगे और हर प्रश्न का आपको उत्तर देते जाना है। हर सही उत्तर के लिए आपको खुद को एक अंक देना है और खुद को कितने अंक मिलते हैं ये आपको तय करना है वीडियो के लास्ट में। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएंगे और आपके बहुत काम आएंगे।
mybigguide smart class join करने के लिए सब्सक्राइब बटन के साथ घंटी ज़रूर दबाएं, जिससे नया वीडियो आए तो आपको सबसे पहले पता चले।
चलिए बढ़ते हैं क्विज की तरफ और यहाँ पे मैं आपसे पूछने वाला हूँ पहला प्रश्न जो कि आपके स्क्रीन के नीचे आएगा। इस प्रश्न के लिए आपको 10 सेकंड का समय मिलेगा। 10 सेकंड के अंदर आपको इस प्रश्न का उत्तर कमेंट करके हमें देना है। यानी अगर पहले का पहला हो तो आपको एक डैश एक कमेंट में लिखना है, अगर पहले का दूसरा है तो आपको एक डैश दो कमेंट करके लिखना है। इस तरीके से आपको उत्तर देते चलना है हर प्रश्न के लिए और खुद को हर सही उत्तर के लिए आपको एक अंक देने हैं। तो आप खुद ही तय कर लेंगे कि कंप्यूटर के बारे में आप कितने अच्छे से जानकारी रखते हैं। तो चलिए पहला प्रश्न जान लेते हैं। तो पहला प्रश्न है, कंप्यूटर को कुशलता, कार्य और रेट के हिसाब से कितनी पीढ़ियों में बांटा गया है? पहला ऑप्शन है एक, दूसरा दो, तीसरा तीन और चौथा पांच। तो आपको सही उत्तर देने के लिए समय शुरू होता है अब। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है पांच पीढ़ियों में। कंप्यूटर को पांच पीढ़ियों में बांटा गया है कार्यकुशलता और रेट के हिसाब से। अब बात करते हैं अपने दूसरे प्रश्न की। कंप्यूटर की वो कौन सी विशेषता होती है जिससे कंप्यूटर हमारी आवश्यकता बनता जा रहा है? तो पहला ऑप्शन है इसकी तेज गति, दूसरा ऑप्शन है इसके अचूक परिणाम, तीसरा ऑप्शन है इसकी संग्रह क्षमता, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो उत्तर देने के लिए आपका समय शुरू होता है अब। तो इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, यानी ये उपरोक्त सभी। अब बढ़ते हैं अपने तीसरे प्रश्न की तरफ। तो तीसरा प्रश्न है, कंप्यूटर द्वारा आपके द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन किस क्रम में किया जाता है? ऑप्शन नंबर एक, पहले इनपुट लेता है, उसके बाद उसे प्रोसेस करता है और फिर आउटपुट देता है। ऑप्शन नंबर दो, पहले आउटपुट देता है, उसके बाद उसे प्रोसेस करता है और उसके बाद इनपुट लेता है। ऑप्शन नंबर तीन, पहले प्रोसेस करता है, उसके बाद इनपुट लेता है और उसके बाद आउटपुट देता है। ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी, यानी ये सारे काम कंप्यूटर कर लेता है। तो आपका समय शुरू होता है अब।
तो सही उत्तर है कंप्यूटर पहले इनपुट लेता है, उसके बाद उस डेटा को प्रोसेस करता है और उसके बाद आपको आउटपुट देता है। अब बात करते हैं अपने चौथे प्रश्न की, कंप्यूटर का दिमाग किसे कहा जाता है? पहला ऑप्शन है मदरबोर्ड, दूसरा ऑप्शन है हार्ड डिस्क, तीसरा ऑप्शन है प्रोसेसर और चौथा ऑप्शन है रैम। आपका समय शुरू होता है अब। तो सही उत्तर है प्रोसेसर। जी हाँ, कंप्यूटर के प्रोसेसर को ही कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है। आप में से बहुत सारे लोग जानते होंगे। तो सही उत्तर के हिसाब से खुद को अंक दे लीजिए। और अब बात करते हैं पांचवें प्रश्न की। इनमें से कौन सा डिवाइस आउटपुट डिवाइस है? ऑप्शन नंबर एक कीबोर्ड, ऑप्शन नंबर दो माउस, ऑप्शन नंबर तीन स्कैनर, ऑप्शन नंबर चार प्रिंटर। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों सही उत्तर है प्रिंटर। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो आपके कंप्यूटर के सॉफ्ट कॉपीज को हार्ड कॉपीज में भी कन्वर्ट करती है। तो आप अपने सही उत्तर के हिसाब से खुद को अंक दे सकते हैं। तो अब बात करते हैं छठवें प्रश्न की, इनमें से किस हार्डवेयर के बिना कंप्यूटर को चलाया जा सकता है? आप गौर से सुनिएगा, इनमें से किस हार्डवेयर के बिना भी कंप्यूटर को चलाया जा सकता है? पहला ऑप्शन है रैम, दूसरा ऑप्शन है हार्ड डिस्क, तीसरा ऑप्शन है प्रोसेसर और चौथा ऑप्शन है डीवीडी रोम। आपका समय शुरू होता है अब। दोस्तों सही उत्तर है डीवीडी रोम। आप डीवीडी रोम के बिना भी अपने कंप्यूटर को चला सकते हैं, लेकिन ऊपर जो और तीन चीज़ें दी गई हैं उनके बगैर आप अपने कंप्यूटर को नहीं चला सकते हैं। तो आप सही उत्तर के हिसाब से खुद को अंक दे सकते हैं। अब बात करते हैं अपने सातवें प्रश्न की, यूएसबी की फुल फॉर्म क्या है? तो पहला ऑप्शन है यूनिवर्सल सीरियल बस, दूसरा ऑप्शन है यूनिवर्सल सीरीज बस, तीसरा ऑप्शन है यूनिवर्सल सीरियस बस और चौथा ऑप्शन है यूनाइटेड सीरियस बस। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक यूनिवर्सल सीरियल बस। तो दोस्तों आप सही उत्तर के हिसाब से खुद को अंक दे सकते हैं। तो अब बात करते हैं प्रश्न नंबर आठ की, कंप्यूटर चलाने वाले व्यक्ति को क्या कहा जाता है? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर एक यूजर, ऑप्शन नंबर दो ऑपरेटर, ऑप्शन नंबर तीन छात्र, ऑप्शन नंबर चार प्रोग्रामर। तो आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक यूजर। कंप्यूटर चलाने वाले व्यक्ति को यूजर कहा जाता है। अब बात करते हैं अपने प्रश्न नंबर नौ की। कंप्यूटर की जो बाहरी ठोस संरचना आपको दिखाई देती है, जिसे आप छूकर महसूस कर सकते हैं, वो क्या कहलाती है? ऑप्शन नंबर एक सॉफ्टवेयर, ऑप्शन नंबर दो हार्डवेयर, ऑप्शन नंबर तीन ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑप्शन नंबर चार विंडोज। तो आपका समय शुरू होता है अब।
तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है हार्डवेयर। जो आपकी ठोस संरचना होती है हम उससे हार्डवेयर कहते हैं। तो आप इस प्रश्न के हिसाब से खुद को अंक दे सकते हैं। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर 10 की। इनमें से कौन सी डिवाइस इनपुट डिवाइस है? ऑप्शन नंबर एक स्पीकर, ऑप्शन नंबर दो प्रिंटर, ऑप्शन नंबर तीन मॉनिटर और ऑप्शन नंबर चार स्कैनर। आपका समय शुरू होता है अब। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार सही है। तो दोस्तों आज के जो क्विज है वो खत्म हो चुका है और इसमें हमने आपसे पूरे दस प्रश्न पूछे हैं। अब इसमें आपको कुल कितने अंक मिले हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ये क्विज आपको कैसा लगा ये भी हमें ज़रूर बताइएगा। हम मिलते हैं अगले क्विज में कल सुबह आठ बजे। तो अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, हम आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।